हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो हम जा रहे हैं babaamarnath bababarfani के दर्शन करने। तो हम सोच रहे थे कि चलिए आप सब लोग को भी दर्शन कराते हैं। अभी मैं रास्ते में हूँ और यहाँ से मैंने कुछ वादियों को कैप्चर किया है। देखिए कितनी अच्छी, वाह, सुकून देने वाली वादियाँ हैं यहाँ पे। सच में यहाँ आकर तो इतना सुकून मिलता है ना, क्या बताएं। और एक चीज़ पता है क्या है यहाँ पे ख़ास बात, यहाँ के जो लोग हैं ना वो इतने अच्छे हैं ना कि आप कुछ भी कैसे भी बात करिए वो इतनी पोलाइटली से बात करते हैं। और हर समय आपको ज़रा सी भी दिक्कत हो तुरंत खड़े हैं आपके लिए। वाह यार, लेकिन बहुत अच्छी जगह है यार, मज़ा आ गया, जन्नत का सुकून है यार, क्या ही बताएं। ये जो वादियाँ हैं ना, अरे यार क्या बताऊँ, लगता है कि अब यहाँ से कभी ना जाओ, सच में यार। वाह, ये देखिए। और एक चीज़ यहाँ की ख़ास चीज़ क्या है पता है, जो यहाँ के सीआरपीएफ के जवान हैं वो इतने अच्छे हैं कि आपको ज़रा से भी कहीं भी कोई तकलीफ़ होती है वो हमेशा आपकी मदद करने के लिए तैयार रहते हैं। हमेशा छोटी-छोटी जगह पे आप देखेंगे कि आप बहुत थोड़ी-थोड़ी जगह पे वो आपको मिलेंगे सीआरपीएफ के जवान। और भाई सेवा ऐसी करते हैं ना, क्या ही बताएं हम, गजब यार, बहुत अच्छा लगता है। आप जाइएगा कभी, बहुत सुकून मिलता है, बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है। अभी थोड़ी दूर पे हम लोगों की बस क्या होगी, जमा हो जाएगी और वहाँ से हम लोगों की यात्रा शुरू होगी, पैदल यात्रा, जो babaamarnath धाम तक जाएगी। अभी तो मैं बस से जा रही हूँ और जब आगे मैं पैदल यात्रा करूँगी तो मैं उसकी भी वीडियो आपको बत-, दिखाऊँगी कैसी वहाँ के नज़ारे हैं। बहुत सुंदर, बहुत सुकून। कि मैं भी फर्स्ट टाइम ही जा रही हूँ, तो अभी मैंने आगे का तो नहीं देखा, बट यहाँ से तो बहुत ज़्यादा सुकून मिल रहा है मुझे। मुझे अभी से सुकून मिल रहा है तो आगे क्या ही होगा।
ये देखिए, यहाँ पे हम लोग चाय नाश्ता के लिए खड़े हो गए थे। अभी हम लोग कुछ खाएंगे पिएंगे। यहाँ पे ना कदम कदम पे आपको जो फोर्स मिलती है वो इसलिए होती है क्योंकि आप लोगों को कोई दिक्कत, कोई परेशानी ना हो। तो चलिए अभी आगे हम जब जाएंगे तो हम आपको आगे का नज़ारा दिखाते हैं, आपको दर्शन कराते हैं। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Tata, bye bye, take care.